कोई भी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बैल आइकन को दबाएं दोस्तो नमस्कार मैं राकेश उबाद है आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल में अगर आप किसी भी एप्लिकेशन का आइकन अपने हिसाब से चिंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं बड़े ही आशानी से जैसे आप अगर किसी भी आइकन पर अपना फोटो लगाना चाहते हैं या किसी और का फोटो लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं जैसा किआप देख रहे हैं, मैंने लगा रखें, यह देखिये, फोटो कुछ और यह देखिये, जैसे यह देखिये, Facebook का है, मैंने यह खुला, यह Facebook खुल गया, तो यह है देखिये Facebook, तो इस तरह से आप Change कर सकते हैं किसी भी आइकॉन को, तो आईए मैं बताता हूँ यह आप कैसे कर पाएंगे सबसे पहले आप प्ले स्टोर ओपन करें और वहां पर डालें आप आईकॉन चेंजर सबसे उपर वाला 4.2 रेटिंग का यह बहुत ही अच्छा एप है आप इसको डाउनलोड कर लें और अब इसे हम ओपन करें इसका आईकॉन में दिखा देता हूं डाउनलोड होने के बाद कैसा देखेगा डाउनलोड होने के बाद इसका आईकॉन आपको इस तरह से दिखाई देखा इसको हम ओपन करते हैं अब देखिए आपको बीच में क्लिक करना है इस पर अब देखिए जिस भी एप्लिकेशन का आपको आईकॉन चेंज करना है वो आपको यहां से सलेट करना है देखिए जैसे मुझे करना है वाट से का तो मैं यहां पर सलेट करूंगा और दे सकते हैं, Message या Chat लिख सकते हैं तो WhatsApp का नाम चेंज कर सकते हैं और देखिए यहां पर बहुस सारी चीज़े मिलेंगे आपको Filter, Decorate लेकिन मैं आपको एक फोटो लगा कर दिखाता हूँ, Change पर जाईए और Gallery में जाईए और कोई साभी यहां से आप फोटो ले लीजिए जो भी आप यहां पर फोटो लगाना चाहते हैं वो आप यहां से लगा देजिए आप यहां से ट्रॉप कर सकते हैं इस फोटो को इसके बाद आप ओके कर दीजिए थोड़ते कुछ सेकंड प्रोसेसिंग में लेगा उसके बाद आपका आइकोन चेंज हो जाएगा आप दूसरे को भी कर सकते हैं इसी तरह से अब मैं आपको दिखाता हूँ पहले जो हुआ है हमारा चेंज यह देखिए चैट नम से यह हो गया और यह वहाट सेप का है यह देखिए खुल गया आपका वहाट सेप तो आप जिस भी आइकोन को चेंज करना चाहें यहां से कर सकते हैं आशा करता हूँ आपको मेरे यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और दूसरों में सियर करें थैंक यू फर वाचिंग